उत्तर परदेश के जनपद अम्रोवा की हसनपूर कोतवाली के महला कोट दरबार में 15 दिन पहले हुआ था युवकों का जगड़ा जिसको लेकर शनिवार को दोनों पक्षों में चाकुछ हुरिया चेलें जिसमें कुछ लोग घायल हो गए जिने उपचार के लिए जिला अस पर युवकों की लगभग 10 दिन पहले किसी बात को लेकर विवाद हो गया था जिसको महले की कुछ लोगों ने शान करा दिया था लेकिन आपस में दुश्मनी बरकरार रही और दाव लगते ही फैजान पुत्र मुजाहिद ने अपने घरवालों वे दोस्तों के साथ मिलकर महले के ही रहने वाले अजीम पुत्र परवेस पर हमला बोल दिया जिससे अजीम सहीत तीन लोग बुरी तरह ते घायल हो गए घायल अजीम के परीजनों ने बताया कि फैजान ने साथियों में परिवार जनों के साथ मिलकर चाकू छूरी से हमला बोल दिया अजीम के गले म अनों तरफ से लोगोव में घायल राशित पुत्र सहदार बुरी तरह घायल हो गया। राशित के परिजनों का आरोप है कि गाउं में चकबंदी को लेकर जमीनी विवात पनप रा था जिसमें आए दिन जगड़े हुआ करते थे। जमीनी विवात को लेकर दूसरे पक्षिने वे राशित के सर पर डंड़ा मार दिया जिससे राशित की हालत गंबीर बनी हुई है। पूरे मामले की तहरीर कोतवाली में दे दी गई है। हसनपुर अम्रोहा से SPN के लिए महमद चान अंसारी की रिपोर्ट। आपता उनमें से एक बच्चे की फुपी के लड़के से को राई हुई होगी कभी। पहले कभी। ये बच्चा वहाँ पर खड़ाता अब उन बच्चों को पता रहागा। कैसे से हुआ। वो जब उठाने पहुचा है तो जी जाल रगासा। ये बच्चा आपके क्या लगता है। अब जब बच्चे कितने लोग इसमें घायल होगी। इसमें तीन लोग। गायल कैसे हुए है। जब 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 बच्चे पता रहागा कि वह तुमारे भाई को अच्छी मारती जब बंबाख के गए उठाने के लिए उसे हो तो उन बेवार कर लिए। मंतों से उठाने ने जर्दे पोले से खतम कुलेंगे। वो बचा करके कैसे करके लेका है। क्या कर नाम है दाहे लोगनाम है करकाशी पर एक ब्लाद है।